चार का पहाड़ा मल्टिप्लिकेशन टेबल ओफ फोर आज हम सीखेंगे चार का पहाड़ा नेहा, कुछ दिनों के बाद मेरी छोटी बेहन का जन्म दिन है पापा ने मुझे ये पता लगाने के लिए कहा है कि सभी महमानों को बैठने के लिए कितनी मेज और कुरसी चाहिए कुरसी कितनी चाहिए ये तो मैंने पता लगा लिया है लेकिन मेज कितनी चाहिए ये पता नहीं लगा पा रहा हूँ क्यों? जैसे कुर्सी के लिए पता लगा लिया, वैसे ही मेज के लिए भी पता लगा लो? अरे, कुर्सी कितनी चाहिए, ये पता लगाना तो आसान था कुल 32 महमान आ रहे हैं, तो कुर्सी भी 32 चाहिए एक मेज तो कई लोग इस्तिमाल करेंगे, इसलिए दिक्कत हो रही है अच्छा, चलो मैं तुम्हारी मदद कर देती हूँ ये बताओ कुल कितने महमान आएंगे? 32 और एक मेज को कितने महमान इस्तिमाल कर सकते हैं? 4 एक मेज चार महमानों के लिए हो गई दो मेज कितने महमान इस्तिमाल करेंगे, ये पता करने के लिए 4 को 2 बार जोड देंगे 3 मेज के लिए 4 को 3 बार जोड देंगे मतलब 4 का पहारा पढ़ना चाहिए पहारा मतलब किसी नम्बर की एक से लेकर 10 तक गुणा करने पर जो सूची मिलती है उसे उस नंबर का पहाड़ा कहा जाता है जैसे चार का पहाड़ा होगा चार का गुणा एक नंबर से लेकर दस नंबर तक करने पर जो क्राम आएगा अगर चार का पहाड़ा मुझे याद होता तो मैं बहुत जल्दी बता पाती कि तुमको कितनी मेज की जरूरत है अच्छा, मतलब पहाडा याद हो तो पेपर पेन की जरूरत नहीं है हाँ, फिर पेपर पेन की जरूरत नहीं होगी तो अब क्या करेंगे? चार का पहाडा लिखेंगे लेकिन कैसे लिखेंगे? बहुत आसान है या तो चार को बार-बार जोडते जाओ या फिर चार-चार अंक छोड़ कर गिनते जाओ मैं समझा नहीं देखो, चार के पहाडे का पहला नमबर पता करने के लिए चार का गुणा एक से करेंगे उसके लिए चार को एक बार जोड़ेंगे तो उत्तर आएगा चार वो तो किसी भी नमबर को एक बार जोड़ेंगे तो उत्तर वो नमबर ही आएगा हाँ, इसलिए दो एकम दो और तीन एकम तीन होते हैं एकम मतलब? पहाडे आसानी से याद करने के लिए गा कर याद करते हैं इसलिए दो गुणा एक बराबर दो को दो एकम दो और तीन गुणा एक बराबर तीन को तीन एकम तीन बोल देते हैं ओ, मतलब चार गुणा एक बराबर चार को चार एकम चार पढ़ेंगे अब हमको चार के पहाड़े का पहला नमबर पता चल गया है अब अगला नमबर पता लगाने के दो तरीके हैं चार को दो बार जोड़ कर या फिर चार के बाद का चौथा नमबर पता करके चार को दो बार जोड़ने में उत्तर आएगा आठ अब चार के बाद का चौथा नमबर पता कर लेते हैं ये हुआ पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा नमबर हुआ आठ दोनों तरह से उत्तर एक ही आ रहा है, जो आठ है इसका मतलब हुआ चार दूनी आठ होंगे हाँ, अब दोनों तरीकों में से किसी एक तरीके का इस्तिमाल करके हम चार का पुरा पहाड़ा लिख सकते हैं ठीक है, मैं पता करता हूँ चार गुणा तीन का उत्तर पता करने के लिए या तो चार को तीन बार जोड़ देते हैं या फिर आठ के बाद का चौथा नमबर पता कर लेते हैं आठ के बाद का चौथा नमबर है बारह और चार को भी अगर तीन बार जोडेंगे तो उत्तर आएगा बारा इसका मतलब चार तिया बारा होगा अब अगला नंबर पता करने के लिए चार को चार बार जोडेंगे रुको नेहा, मुझे लगता है कि हमें चार को चार बार जोडने की जरूरत नहीं है फिर कैसे पता लगाएंगे कि चार गुणा चार कितना होता है? देखो, हमने चार गुणा तीन पता करने के लिए चार को तीन बार जोड़ा था, जिसका उत्तर आया था बारह तो अब बारह में चार जोड़कर हम पता लगा सकते हैं कि चार को चार बार जोड़कर कितना उत्तर आएगा अच्छा, यानि चार को चार बार जोड़ने की जगह हम बारह में चार जोड़ दें और इससे उत्तर आएगा सोला, यानि चार चौके सोला इसका मतलब हम 4 के पहारे के अगले नमबर को 16 में 4 जोड़ कर पता कर सकते हैं जो होगा 20 इसी तरह अगला नमबर 20 में 4 जोड़ कर पता चल जाएगा यानि 24 इस तरह 4 जोड़ते जाते हैं और अगले नमबर को पता करते जाते हैं अब हमको चार का पूरा पहाड़ा पता चल गया है, लेकिन मेरी समस्या तो वहीं की वहीं है, 32 महमानों के लिए कितनी मेज चाहिए? अरे पता चल तो गया, देखो, चार के पहाड़े में 32, 4 को 8 से गुणा करने पर आ रहा है, इसका मतलब तुमको 8 मेज की जरूरत है अरे हाँ, इस पहाड़े से हमें पता चल रहा है कि 8 मेज 32 महमान इस्तेमाल कर सकते हैं अब चलो चार के पाहड़े को भी गाकर याद कर लेते हैं चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, चार चौके सोलह, चार पंजे बीस, चार छीएं चौबीस, चार सत्य अठाईस, चार अठे बतीस, चार नम छतीस, चार दहाई चालीस ये मज़ेदार है, ऐसे तो हम चार का पहाड़ा आसानी से याद कर सकते हैं आज आपने सीखा कि किसी नमबर की एक से लेकर दस तक गुणा करने पर जो सूची बनती है, उसे उस नमबर का पहाड़ा कहा जाता है और जिस नंबर का पूरा पहाड़ा पता करना हो उस नंबर को लिख लीजिए और उसमें उसी नंबर को जोड़ते जाईए जैसे चार का पहाड़ा पता करने के लिए सबसे पहले चार लिख लीजिए और फिर चार में चार जोड़ दीजिए जो उत्तर आए उसमें फिर से चार जोड़ दीजिए और ऐसा तब तक करते रहिए जब तक आपको पूरा पहाड़ा ना मिल जाए